नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल इलेक्टिकल भंडारी में तो आज हमारा पार्ट टू है आपका मैथ कोश्चन के जो टॉप फाइब सीरीज चला रहे हैं उसका जो आपके गॉर्मेंट प्रोटेक्निक एंट्रेंस एक्जाम के लिए काफ़े इ सामें तो आइए चलो स्टार्ट करते हैं कोश्चन नमर फास्ट आपका स्कीन पर दिया हुआ है इसमें लिखा आपका समकौन तिर्बूज ABC में बी कौन क्या है आपका समकौन है यदि साइन A-C equal to 0 तो आपको बता रहा है देखिए 2A प्लस C का मान अब सबसे पहले इसमें बी कौन क्या絆 है मैं समकौन तो यहांत पहले तिर्बूज बना लेंगे आपका देखें ट्रेंगल हमने बनाया अब यह मालता हमने एंगल ठीक है विह मिए 90 डिगरी ठीक है त्व की वैलेई गृषे यह मैं 90 डिगरी समकौन का है पटकर लेंगे अ और C ले लेंगे हम नीचे ठीक है अब क्या कहा है इन्होंने कहा है कि आपका देखे साइन A-C आपको क्या गिवन है 0 A-C equal to 0 अब साइन में 0 का मान कौन सी वैली को होता है देखे साइन 0 का मान 0 होता है यह आपको पताना चाहिए तो हम क्या लिख लेंगे 0 को साइन 0 डिख लेंगे ठीक है साइन 0 डिख लेंगे हम आपका साइन A-C ठीक है तो साइन से साइन कर जाएगा आपका तो आप क्या बचेगा यहां बचेगा A-C equal to 0 तो यहां से क्या जाएगा निकल के आपका A equal to C ठीक है यानि कि जो आपका कौन A है यह और कौन C यह दोगनों क्या है आपस में कौन A equal to है आपका देखिए कौन C ठीक है A equal to C दिया जाने कि कौन A-C आपके equal है तो अब आपको value बतानी है देखिए 2AC तो सबसे पहले हम A और C का 1 निकाल लेंगे A-C क्या है आपका equal अब तिरबुच के तीनों कौनों का योग कितना होता आपका 180 होता यह आपको पतानी है देखिए कौन A और C और B प्लस क्या हो जाएगा 180 तो तीनों कौनों का योग क्या होता आपका तिरबुच के 180 तो हम लिख लेंगे देखो A ठीक है A प्लस आपका B B आपको 90 की मैंने ठीक है B आपका 90 दिया होता समकौन में प्लस C equal to होता आपका 180 ठीक अब A और C बराबर है तो हम क्या ले लेंगे आपका A C बराबर है तो A को A रहन लेंगे आपका ठीक है B को हम क्या लिख लेंगा आपका B को तो 90 दिया होता है हमारा और C को हम क्या लिख सकते हैं आपका A लिख लेंगे ठीक है प्लस आपका 90, 90 को अगर मैं ज़र उठाके ले जाऊं, 180 में से गटाएंगे, ये कुछ नहीं है, 180 माइनस क्या हो जाएगा आपका 90, तो यहां बचेगा आपका 90, ठीक है, equal to 2A, और A की value कितनी आगे, आपकी कार्ट के solve करका जाएगी, 45, तो I hope आपको clear हुआ होगा, अब इनने पूछ था, आपका value पूछी आपके question में, 2A प्लस आपका देखिए, किसे value पूछी, इनने पूछी यहां देखिए, 2A प्लस C की value, ठीक है, तो हम क्या निकाल लेंगे, 2A प्लस C, ठीक है, तो 2, A कितना आगया आपका, A आपका 45 आगया, A और B की क्या है, आपके, दोनों बराबर हैं, तो दोनों का मान क्या जागा, आपका 45, यहां जागा आपका 45, प्लस C का मान भी क्या आपका 45, तो यहां आपका 90, ठीक है, 90 प्लस 45, कितना जागा, आपका 135 डिगरी एंगल, ठीक है, तो 2A plus C का मान के आगे आपका I hope आपको clear हो रहा होगा अच्छे से 2A plus C का मान आगे आपका 135 ठीक है अब option में देखते हैं देखिए option B क्या हो जाएगा आपका 135 ठीक है तो option से आपका correct answer हो जाएगा तो I hope आपको clear हो आओगा चलते है next most important question पर आपका यह आपका log का लिया है हमने देखिए इसमें क्या दिया है आपका देखिए log हमें इतना इतना दिया है log base A 9 equal to 2 दिया है ठीक है हमें क्या given है log A base 9 equal to 2 और फिर दिया हमें log B ठीक है मैं ल log B base में B 8 equal to 3 तो log base में A upon sorry base में A और B का मान बताना आपको यह option देखिए ठीक है तो सबसे पहले एक formula होता है जब भी हम देखिए कहीं value दियो हमें log X Y equal to दिया हो आपको Z अगर हम यहां से log देखो eliminate करेंगे तो क्या होगा आपका जो X है यहां से देखिए अब यह लिखा आपका base में A है ठीक है तो यहां से देखिए अब यह लिखा आपका base में A है ठीक है लोग हटाएंगे तो क्या होगा यह इसकी नीचे से लाएगा यानि कि 9 तो ऐसी रहाएगा बना हुआ ठीक है तो A square हो जाएगा अब 339 तो आपकी A की value क्या हो जाएगी यह आपका 9 है ठीक है तो A की value कितने आपकी 3 हो गई next देखिए यहां के लिखे आपका log अभी यहां से भी log हटाएंगे तो आपका 8 तो ऐसी रहाएगा ठीक है सामने चलाएगा बी और power में का जाएगा आपका यह 3 ठीक है अब बी 3 क्या होगा आपका 2 की power 3 क्या होता आपका 8 ठीक है ठीक है बी की पाववर 3 पाववर समान होगी तो बी की value कितने आ गई आपकी wiping value टू औ गई ठीक है तो बी की value कितंने आ गई आपकी 2 आ जाएगी यहां से ठीक है अब b two आ गए तो यह वोगा बेस 3 और फिर 2 तो ओगए तो ऑ Hello Now अब ऑप्सवारित भी किसका दिया हुआ है ने कर थे तो डेखिक्षण क्या लोग 3 अर्फिर 2 टिक है तो अबया जाए है अब कि यह न्युक्ष 새 फख सप्रोपर का चलते हैं चोड़न के की statement में क्या दिया हुआ आपका xy दो रेखा दिये हैं देखिए दो रेखाए दिये हैं एक दिया आपके x equal to y और एक दिया आपकी y equal to root 3 x plus 2 ठीक है तो इनके बीच का कौन बताना है तो सबसे पहले कौन का फॉर्मल लिख लेते हैं क्या होता आपका यह होता अब देखिया हम इन दोनों देखाओं कि तुलना कर लेंगे ठीक है इसके परवणता एम वन माल ली हमने और इसके माल लेंगे म्टू को वहले निकालनी है हमें क्या दिया य बराबर x लिखावाय है तो हम इसके तुलना कर लेंगे किसे y बराबर mx plus c ठीक है इस फॉर्मूला से हम तुलना करेंगे दोनों देखाओं कि बारी बारी से तो इस देखा के लिए हमने वाई बराबर x के लिए एंटू एक्स प्लस सी तो यहांने एंटू मानले इसके परवर्ण था तो एक्स कोफिसेंट क्या है आपका रूट 3 दिया है तो हम यह रूट 3 आपकी एंटू के वैल्यू आजाएगी अब यह वैल्यू इस फॉर्मूला में पूट कर देंगे हम आपका ठीक है तो एंवर क से मल्टिप्लाइफ यह माइन सुरू 3 की मल्टिप्लाइफ ऑन माइनस रूट 3 कि मल्टिप्लाइज है तो ऑन तो ऑल यहाजल लगा दिया तो अभी स्वार्पर रखू ऊपर तो लेगे 1-फॉत HonKaki को हम पैके और माते होच्पर की एंग कि यह क्या हो जाएगा माइनस थ्री अध्यागा आपका यह मॉट के अंदर टीक है तो अब इसको रोड़र करेंगे 1-3 का क्या है यह फोल स्केर तो स्लॉप करें करें हैं 1 ठीक है प्लस 3 माइनस 2 रूट 3 ठीक है यह सब मौट के अंदर चला है मैंने आगे लिख लिए हैं जगह नहीं बच्छी थी तो अपन में आ गया यह देखें माइनस 2 आ जाएगा अपन में ठीक है तो आगे सॉल्ब करते हैं से फिर यह सॉल्ब करके क्या आगा देखिए अब यहां लिख लेते हैं तो यह जुड़के क्या हो जाएगा आपका 234 हो जाएगा 4 माइनस 2 रूट 3 माइनस 2 ठीक है यह कट जाएगा 2 से 2 वैल्यू यह तो माइनस रूट 3 तो से 2 गट गया और मॉट से बाहर लाएगे तो क्या होगा माइनस अलमिनेट हो जाएगा अभी 10 में किसकी वैली होती है आपकी यह जहां अखना है ठीक है टेन ठीटा तो यह होती है आपकी 10 ठीटा इक्वल टू यह रूट गया देखिए 2 माइनस रूट 3 वैली ह होती है आपकी 10 15 डिगरी की ठीक है ठीक है ठीटा इक्वल टू आपको क्या आया कौन क्या पंद्रा डिगरी तो आई होप आपको किलर हुआ होगा तो आप्शन देखिए आपका राइट आंसर चलते हैं नेक्स्ट कोश्टिन पर ठीक है तो अच्छे से समझ में आ रहा तो नेक्स्ट कोश्टन लिखा आपका देखिए एक व्रत्तकार पत के अंतरिक परीदी ठीक है 24 पाई मीटर है पत की सबी जगे दो मीटर चोड़ाई है ठीक है तो पत की पूरी तरह से गेरने के लिए आवसक क्या हो जागा आपका तार की लंबाई बताई ठीक है तो व्र तो यह माननी हमने इंटर्नल इसकी वह आर वन आर मालने के छोटा और यह आपका एक्टर्नल बड़ा आर हो जाएगा ठीक है तो इंटर्नल परीदी देखिए आंतरिक परीदी आपके दिये हम क्या माना हमने टू पाई आर एक्वल टू कितना हो जाएगा आपका एक्वल रख लेंगे इसके 24 पाई के पाई से पाई कट गया तू से तू यह आर की वैल्यू आए गए आपकी 12 ठीक है अब यह जो रास्ता दिया है देखिए यह इसकी चोड़ाई कितनी दिये थी हमें हर तरप से 2 के वैली हो जाएगे 12 प्लस टू तो हम इस रास्ते की लंबाई भी जोड़ लेंगे यह आजाएगा आपका 14 अब पूरी घेरने के लिए आवस्टक लंबाई का ते तार चाहिए ठीक है पूरी जगह घेरने के लिए तो इसमें का करेंगे वही टू पाई आर फॉर्मल लग आख देंगे स्काट तो आवश्यक तार जो होगा हमारा कितना होगा अ कि तूपाई आपकर कैपिटल आर तूपाई की वैल्यू आपको पता है टॉनिटी टू अपॉंट सैवन होती है ठीक है और आर की वैल्यू आपको हमने 14 निका लिए तो पाटीन टूजा ठीक है फॉर सबसे पहले इन देखें पांस संख्याओं का आपका क्या दिया है यहां लिख लेते हैं संख्याओं का समांतरमाद्य आपको क्या दिया है पांस संख्याओं का योग कितना होजाएं तो कितना अपका योग ओजाएगा आपका समांतरमाद्य कितना दिया है इस दिया हुआ है आपका कितना 16 ये लिखा हुआ आई देखिए तो ये क्या हो जाएगा आपका 16 और 4 संक्याओं का योग कितना हो जाएगा आपका देखिए 16 into 4 ठीक है तो ये कितना हो गया 16, 64 64 तो इसमें पूर्जाय ने निकाली गई संक्या की संक्या है ठीक है कहा निकाली गई कर दाँ कि अनिकाली गई संक्या टीक है का संक्या क्या होगी इस बाल 90 में से आपका 84 घटा दें छिए इंक्डी योग में से तो वो संक्या जाएगी तो 90 माइनस क्या हो जाएगा आपका 64 थह बचाकत 26 ठीक है तो option भी देखे आपका राइट आंतर हो जाएगा तो आई हो आपको अच्छे से समझ में आया होगा चलते हैं नेक्स्ट कोशिन पे तो आपको अच्छे समझ में आया होगा तो अगर यह वीडियो आपको अच्छे रही तो इस चैनल को subscribe करें और इसमें कमेंट करके जरूर बताएं तो मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई गाई